मैं बात करना चाह रही थी जो वो इमरान खान नहीं है जिन्होंने वो स्टेटमेंट दिया था, मैं उनका ये स्टेटमेंट जरा यहाँ पे चलाती हूँ। आपने सुना वो स्टेटमेंट?
ओ आई मतलब अ, बंदा इसके ऊपर क्या करे, अपने बाल नोचे या इस, इनके बाल नोचे।
जो नहीं, अपने क्यों नोचेंगे हम, अपने बाल क्यों करें, ये जो चूतिया है उसके बाल खींचे।
ए, इन अपने नोचे के हम लोगों ने ऐसे मर्दों को अपने साथ झेला है।
बात वही आती है कि ऐसे लोगों को फेमस क्यों करा हुआ है, लोगों को सर पे क्यों बिठाया हुआ है ऐसे चूतियाओं को। हमारे जब रोल मॉडल्स, अब आप देखो सब लोग ऐसे ही हैं, दीपक लाल हो गए या इमरान खान हो गए, तो फिर आप हमारी जनरेशन का क्या समझती हो होगा। तो अभी इनको भी देखो ना, कितनी इनको सपोर्ट भी मिल रही है। अम, चंद लोगों ने कंडेम किया है, मगर बहुत सारे लोगों ने इनको सपोर्ट भी किया है। So I don't know what to say anymore. कहाँ गया इनका स्टेटमेंट जो उन्होंने नूर मख-, मुकदम के ऊपर दिया है। It's a shame for our society, seriously, it's it's a big shame कि एक बंदा जिसकी कितनी, इनके कितने मिलियन फॉलोअर्स हैं।
hmm. I try and stay away from such toxic people जो इतने नेगेटिविटी और इतनी ब्लेटेंट कहना चाहिए, इतना ब्लेटेंटली नफरत फैलाते हैं और बकवास करते हैं। मैं उनको नॉर्मली नहीं सुनती क्योंकि मेरा खून खौलता है। अच्छा ये हो गया और या मकबूल जान हो गए, इस तरह के लोग मैं सुनती भी नहीं हूँ।
हाँ। नहीं, मैं भी नहीं सुनती हूँ इनको, वो तो ट्रेंडिंग में आया है ना, तो that's when I सी, मैं भी नहीं सुनती हूँ, कौन सुनेगा किसके पास।
आई ट्विटर पे मैंने देखा था और मुझे इतना अफसोस हुआ इसका कमेंट पढ़ के कि ये होता कौन है किसी के मत, आप ये विक्टिम ब्लेमिंग इसे कहते हैं, विक्टिम ब्लेमिंग एंड शेमिंग।
हम्म। हम्म, सलातीन ये कह रही हैं आप बहुत मासूम हो, ऐसे कॉमेडियंस को नहीं जानती। भाई नहीं जानो तो ज्यादा बेहतर है, वरना आपकी जो ब्रेन सेल्स रहे से है ना वो भी चले आते हैं। कभी कभार जब चूतिया पे की कॉमेडी आपको चाहिए ना, मगर आजकल की कॉमेडी ये रह गई है। पहले हमारे जो कॉमेडियंस होते थे, आप उनको देखो, इंडिया में देखो तो कादिर खान हो गए, शक्ति कपूर कितनी अच्छी कॉमेडी करता था, आ, जॉनी लीवर को आप उठा लो, और हमारे Pakistan में से आप देखो तो उमर शरीफ, मोइन अख्तर, ये कॉमेडियंस थे। अब आजकल की कॉमेडी आप देखो ना, जो अपना sir ले जाकर ना ट्रेन ट्रैक पे रख दे वो कॉमेडी बन जाता है।
But looking back ना माली, लुकिंग बैक अगर आप वो शक्ति कपूर और इन सारे कैरेक्टर्स की आप रोल्स देखो and how they portray women, they मतलब इनकी फिल्मों में ज्यादातर औरतें बेवकूफ होती हैं या तो एक्सप्लॉइट करती हैं बहुत ज्यादा, अ, या फिर वो बहुत बेवकूफ होती हैं और, और उनकी बेवकूफी पे they laugh and make joke on ना।
जी। हम्म।
तो looking back at the things that I used to laugh at, sometimes I don't find them funny at all. It happened.
Shakti Kapoor का मगर I liked I liked Kader Khan. Kader Khan की कॉमेडी यानी I don't think it was very misogynistic.
Hmm.
Um, उसकी कॉमेडी मुझे अच्छी लगती थी। हाँ, मगर वो तो देखें चाहे वो हमारी मूवीज़ हो या ड्रामे हो तो girls are like a side piece ना।
Yeah.
कैरन लूथ ये न्यू मेंबर कैरन आप तो पहले से ही मेंबर थे। अच्छा दोबारा से ज्वाइन किया आपने। Congratulations, thank you. अच्छा ये वीडियो मैं चलाती हूँ जरा सा, थोड़ा सा सुनते हैं कि ये अपने क्या महान विचार हमको सुनाएंगे।
जिस नूर मुकद्दम का आप मुकदमा लड़ रहे हैं, आपको पता है कि उसके और उसकी वालिद के साथ गुज़िश्ता छह महीनों में कितनी मरतबा राब्ता हुआ? उसके वालिद ने उसको आठ मरतबा मैसेज किया और उसने सिर्फ तीन दफा जवाब दिया अपने वालिद को। ये तो कनेक्टिविटी थी, लेकिन आपको पता है कि नूर मुकद्दम का जिस बंदे ने उसका गला उतारा, उसको कत्ल किया है, उसके साथ कितनी दफा राब्ता हुआ है? जाहिर के साथ नूर मुकद्दम के सैकड़ों राब्ते हैं छह महीने में, अपने वालिद के साथ तीन राब्ते हैं। ये क्या है? यानी कनेक्टिविटी जिधर होनी चाहिए थी उधर नहीं है, जिधर नहीं बनती उधर है। यानी इस्लाम आपको बताता है ना कि आप ऐसा ना करें, ये गुनाह है। कोई नामहरम का कॉन्सेप्ट आपको देता है, आपकी सोसाइटी आपको इसकी इजाजत नहीं देती, फिर आप वही कर रहे हैं। तो इस तरह की चीजों के नताइज ऐसे होते हैं। हम पहले आपको खबरदार कर रहे हैं, इस्लाम में आपको खबरदार किया गया है, आपका मुआशरा आपको खबरदार करता है, आपके बड़े बुजुर्ग आपको समझाते हैं, लेकिन पता नहीं आपको क्या चाहिए। अब ये Pakistan.
हम्म।
मतलब उसका अगर अपने बाप से राब्ता नहीं हुआ तो मर गई तो ठीक है। हाँ, कत्ल हो जाना चाहिए ऐसे लोगों को, तो मर ही जाना।
हाँ, यानी कि
तो इतने ज- हजारों की तादाद में, लाखों करोड़ों की तादाद में ऐसे मर्द होंगे जो अपने माँ बाप से बात नहीं करते होंगे।
हम्म।
उनको क्या करे, गटर में फेंकना?
कितने लोग बाहर आ जाते हैं, बाहरों के बाहर के मुल्कों में रहते हैं और अभी तो खैर कम्युनिकेशन आसान हो गई है, मगर पिछ पुराने ज़माने में आप जाओ, बच्चे लड़के आ जाते थे, इंग्लैंड आ गए या canada आ गए, यूएस आ गए, तब तो खत लिखने पड़ते थे। फोन करना तो बहुत महंगा पड़ता था।
चलो आजकल के जमाने में कम्युनिकेशन आसान है उसका। आपको क्या पता उसके अपने पेरेंट्स के साथ क्या रिलेशनशिप है, कितना कम्युनिकेशन है। Maybe she doesn't need feel the need to communicate that often, वो मिल लेती होगी, जो भी होता होगा। आप कौन होते हैं जज करने वाले? मतलब ये जो ये जस्टिफिकेशन साथ दे रहे हैं, इनका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई जवान लड़की कत्ल होती है और अगर वो कत्ल करने वाला उसका कोई दोस्त है, हालांकि मैंने according to the Dawn News वो इसका कजन भी है दूर परे का। I don't even bloody care about that कि वो है कि नहीं है, वो दोस्त भी है, वो दस साल से दे न्यू ईच अदर।
hmm.
उनमें अब आप अपने दोस्तों से ज्यादा बात करते हो because you don't meet them so often, या आपके उनसे कनेक्टिविटी होती है, माँ बाप से इतने नहीं होते। I talk once a week और uh, चलो तीन चार दफा maximum in a week to my with my mother, but sometimes we don't talk क्योंकि हम लोगों दोनों अपनी लाइफ में बिजी हैं बहुत।
hmm.
आप ये कैसे कह सकते हो कि अगर किसी ने अपने बाप से बात नहीं की तो उसका कत्ल हुआ है तो वो बेशर्मी बेहयाई है, और आप कौन होते हो?
उसको इस्लाम इस्लाम फ़ौरन आ जाता है ना, इनका इस्लाम आ जाता है फ़ौरन बीच में। अम, तो इस्लाम की उसमें अगर हम आ जाते हैं तो इस्लाम ने इनको कब कहा है कि आप कैम, कैमरे के आगे बैठ के इस तरह से वीडियो बनाओ? वीडियो बनाना, तस्वीर खींचना तो हराम है इस्लाम में।
नहीं, ये जो भी करते हैं ना वो जायज होता है।
तो वही बात है।
It's only for the women.
ये मैं पूछना चाहती हूँ कि जितने लोगों का Pakistan में नाम इमरान खान है, कोई प्रॉब्लम है उनके साथ?
सारी चीजें हराम होती।
क्या हुआ क्या है? इनकी माँ ने इनको गिरा दिया था बचपन में, like what happened?
I seriously am afraid of people, कहना नहीं चाहिए, बट प्राइम मिनिस्टर से लेके जितने भी मैंने अभी तक देखे हैं, क्या कहना चाहिए, होपलेस अभी तक तो
ये ये वो सवाल नहीं किया था एक दफा अजीज मुरानी जी ने कि जब औरत प्रेग्नेंट हो तो उसके साथ हम बिस्तरी करनी चाहिए कि नहीं, कि ऐसा तो नहीं कि बच्चे के दिमाग पे कुछ लग जाए। तो मुझे लगता है कि ये जितने ऐसे दिमाग के आते हैं ना, इनके सर पे कुछ लग गया था। <laughs> And this is how they turn up, क्योंकि ब्रेन सेल तो इनके पास है ही नहीं, और जो था भी वो इस्लाम को फॉलो करते करते ये बिल्कुल ही पागल हो गए सीरियसली।
लगता तो ऐसा ही है। It's sad.
यानी आप किस तरीके से justify, there is no justification. कोई भी, चाहे वो लड़की उसके साथ सो रही होती, चाहे वो लड़की उसके साथ कुछ भी कर रही है, आप जस्टिफाई नहीं कर सकते हो किसी का सर द, उसने सर तन से, चलो एक को मार दो ना, गोली से मार दो, गला दबा के मार दो, उसने उसको मारने के बाद उसके पूरे जिस्म के साथ उसने काटम कूटी की है। This is a psychotic behaviour. आप किस तरीके से बैठ के उस साइकोटिक बिहेवियर को सपोर्ट कर रहे हो वहां पर? आई I mean mean, और इन लोगों के फॉलोअर्स कोई कम नहीं हुए, हुई सब्सक्राइबर्स वही तो नहीं है, यानी देयर वाज अ बैकलैश, मगर इतना नहीं था। बहुत सारे अब, अब जैसे वो पिछली दफा हम लोग डिस्कस करें, सदफ कमल हो गई या ये साहब हो गए या इमरान खान, इनके स्टेटमेंट से जो लोग वहां बैठे हैं और इन चीजों को बिलीव करते हैं ना, उनको और शय मिलती है।
हम्म।
वो कहते हैं हाँ हम ठीक तो हैं, हम ठीक हैं।
ये जो नैरेटिव क्रिएट कर रहे हैं ये बहुत टॉक्सिक है।
एंड अगर वो चलो इसके पर्सपेक्टिव से अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती ना तब आप कह सकते थे कि उसका वो नहीं करना चाहिए था और वो होना चाहिए था वो you know you should have kept your distance उसको कत्ल कर दिया गया है भाई। There is a difference how can you even you don't even know were they intimate or not आप कैसे जज कर सकते हो? कोई किसी के साथ अगर एक घर में है तो आपके दिमाग में गंदे ख्यालात के अलावा कुछ नहीं आता।
नहीं। क्योंकि ये लोग नहीं छोड़ते ना, ये अगर किसी औरत के साथ अकेले होंगे तो इनका तो दिमाग में यही है कि भाई ओ नहीं औरत और मर्द घर में अकेले है तो कुछ ना कुछ होता होगा। फॉर एग्जाम्पल अब मैं क्यों गोरों के बीच में रही हूँ जब से मैं यहाँ रह रही हूँ, अब जिस दूसरे घर में मैं रहती थी वहां पे मैंने रेंट भी दिए हुए थे कमरे, ज्यादातर वहां पे लड़के होते थे। अब आप खुद सोचो अगर मैं किसी देसी इलाके में रह रही होती तो क्या थिंकिंग होनी थी उनकी। हालांकि I had no interest क्योंकि मैं मैं लैंडलॉर्ड थी, मैं उनकी मालिक मकान थी, तो ऐसा कभी आप कोई रिश्ता रख ही नहीं सकते हो। It is better not to get involved with anybody like this.
hmm.
मगर थिंकिंग लोगों की होगी कि नहीं नहीं देखो इसके घर में तो कितने लड़के आ रहे हैं जा रहे हैं, you know it's just it's just. अच्छा और एक और भी नैरेटिव इसका चल रहा है इनके केस में कि वो एथियस्ट था, तो लोगों ने काफी ये ट्रेंड चलाया, देखो एथियस्ट था जब ही उसने मार दिया, एथियस्ट तुम लोग कहते हो बड़े अच्छे होते हैं, देखो ये ये ये। What would you say to that? कि मेरा तो दिमाग घूम जाता है।
They should look up वो जो वॉर अगेंस्ट रेप वॉर के नाम से ऑर्गेनाइजेशन है उनके डेटा देखें 82 percent of the minor girls जो बच्चियां हैं जो गायनाकोलॉजिस्ट के पास आजकल आ रही हैं उनके साथ ज्यादती उनके घर में हो रही है। अब 82 परसेंट एथियस्ट तो नहीं हो सकते ठीक है? आप पहले एथिज्म अगेन बात वही है you you can criticize people but not what they believe in अगर आप वो एथियस्ट बन के इंसान अच्छा बुरा हो सकता है वो रिलीजन पे बिलीव कर सकता है वो रिलीजन को बिलीव करते हुए अब अगर ईदी साहब इस मुसलमान थे तो I I would bow down to that man उसने जितनी खिदमत की है मुल्क की।
ये देखें स्क्रीनशॉट ले लो जरा मोहम्मद वक्कास का, रेप तो तेरा भी होगा। ऐसे तो लोग हैं, तो फिर हम हम क्या कह सकते हैं? What can we do? What can we say?
I think इनका अपना अपने साथ ये वाकया हो चुका है जिसको ये एक्सटर्नलाइज कर रहे हैं।
तुम अपनी गांड बचाओ बेबी, तुम्हारे मौलाना ना आजकल फ्रेश मीट की तलाश में, तुम अपनी गांड बचाओ, तेरा मौलाना ना पकड़ा जाए।
नहीं मैं तो कह रही हूँ मुझे तो शक है हो चुका होगा मालीज।
इनका रेप नहीं होगा, ये तो अपनी मर्जी से देकर आए होंगे ना। <laughs> मौलाना जी आज मेरी गांड ठुड़काई करी दीजिए प्लीज। शक्ल से देखो ना, शक्ल कैसी लग रही है इनकी।
ये ये यानी I I don't get it, I don't get it. मगर this is the mindset we are fighting with. चाहे वो इंडिया से आ रहा हो, चाहे वो Pakistan से आ रहा हो, क्या हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर मेंटालिटी ऑफ
इनकी अपनी डिस्प्ले पिक्चर देखना, ये जो अभी जिसका न, आपने हाईलाइट किया था।
ये वाला, हाँ।
Look, oh God, how romantic.
माली जी कैसे कमेंट्स दिखा रही हो?
ख्वाहिशात।
मैं वो कमेंट्स दिखा रही हूँ जो आपको देखने चाहिए, क्योंकि ये हमारे देखो इंटरनेट, ये वो ये बंदे जो होंगे ना आपके सामने ऐसी हरकत नहीं करेंगे, मगर जहां ये इंटरनेट कंप्यूटर के पीछे आके बैठ जाते हैं ना, तब इनकी असलियत खुल के आती है, क्योंकि इन्होंने शक्ल दिखानी नहीं है इनको, किसी को क्या पता कौन है।
मगर कितने इस्लामी डिस्प्ले पिक्चर थी Mahleej. I I am just thinking about it, ये कितना इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं, जो भी मजहब को फॉलो कर रहे हैं, कितना
हम्म। ये मोहम्मद वक्कास से अपनी बच्चियां बचाओ, बहनें बचाओ, माएँ बचाओ, इनको देखो।
मजहबी और इस्लामी।
ये ये इनको जो है जिनसी ज्यादती का बड़ा शौक है, ये चाहते हैं कि जिनसी ज्यादती हो लड़कियों के साथ, तो अपनी अपनी बहनें बचाओ, बच्चे बचाओ। ये जिस भी मोहल्ले में रहता है ना ये बंदा, कोई ना कोई तो जानता ही होगा ना इसको। हाँ
इनका नाम भी तो देखो, मोहम्मद वकास, ये अपने नबी का नाम रोशन कर रहे हैं।
वो अरे हाँ, ये तो मैंने देखा ही नहीं। ये ब्लास्फेमी थोड़ी होगी। वही मेरी समझ में नहीं आता कि दूसरे लोग आके मुझे बोल रहे होते हैं, मगर खुद इनके जितने मोहम्मद नाम के लोग होंगे ना, उतने ही गंदे कमेंट्स लिखेंगे वो।
मतलब अगर इस, इनको ये सोचना चाहिए, इस तरह के कमेंट्स आके कर रहे हैं, इनका नाम मोहम्मद है तो इन, दिल में इनके लिए क्या बहुत फूल खिल रहे होंगे इंसान के, गालियां ही निकलेंगी।
Um, report Mohammad Waqas if you are a decent human being. Report क्या है इन लोगों की खुद की गांड, वो कहते हैं ना गांड फटी के है ये सारे, वो आंटी नहीं कहती है मुझे, वो साउंड बिट चाहिए होगा। अच्छा।